नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपनी YouTube channel PFP में। आज हम F&O series की शुरुआत कर रहे हैं, जहां पर हम ये सीखने वाले हैं कि futures & Options होता क्या है, कैसे इसका सही इस्तेमाल करके हम अपने इन्वेस्टमेंट का रिस्क तो रिड्यूस कर ही सकते हैं, लेकिन साथ में एडिशनल प्रॉफिट भी जनरेट कर सकते हैं। बेसिक से करके एडवांस तक हर एक कॉन्सेप्ट में सरल भाषा में समझाने की कोशिश करूंगा। तो आज के वीडियो में बेसिक कॉन्सेप्ट से शुरू करते हैं। जब भी हम share market में आते हैं तो सबसे पहली मुलाकात हमारी कैश मार्केट से होती है। रिलायंस के 5 शेयर्स हमने खरीद लिए, रिलायंस के 5 शेयर्स हमने बेच दिए, तो ये जो शेयर्स का लेन देन होता है ये कैश मार्केट में होता है। दूसरा है डेरिवेटिव मार्केट। अब ये डेरिवेटिव क्या है? डेरिवेटिव एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट है जो कि दो या ज्यादा पार्टीज के बीच में होता है, जिसकी खुद की वैल्यू एक अंडरलाइंग फाइनेंशियल एसेट के बेसिस पे ऊपर नीचे होती है। अगर फाइनेंशियल एसेट ऊपर गया, डेरिवेटिव भी उसी प्रकार से रिएक्ट करेगा। अगर फाइनेंशियल एसेट नीचे गया तो डेरिवेटिव का भी उसी प्रकार का रिएक्शन रहेगा। अब ये अंडरलाइंग फाइनेंशियल एसेट कुछ भी हो सकता है, bond, commodity, currency, interest rate, market index जैसे कि nifty, बैंक nifty या फिर इंडिविजुअल स्टॉक्स भी हो सकते हैं। अलग अलग प्रकार के डेरिवेटिव प्रोडक्ट आते हैं, future contract, forward contract, option, swaps, warrants, ये सारे अलग अलग प्रकार के डेरिवेटिव प्रोडक्ट हैं। लेकिन share market में पर्टिकुलरली futures & Options में ज़्यादातर काम होता हुआ नजर आता है। अब इंटरेस्टिंगली डेरिवेटिव की शुरुआत हुई थी हेजिंग के लिए। हेजिंग का मतलब है रिस्क रिड्यूस करने के लिए। अगर आप रिस्क रिड्यूस करने के लिए डेरिवेटिव का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसे हेजिंग कहा जाता है। लेकिन आज के टाइम में ज़्यादातर काम आपको स्पेकुलेशन में होता हुआ नजर आता है। मतलब आप रिस्क रिड्यूस करने के लिए नहीं, सिर्फ प्रॉफिट जनरेट करने के लिए डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट में बाय सेल कर रहे हैं, तो वो हो जाता है स्पेकुलेशन। सबसे पहले Futures कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है ये समझ लेते हैं। Futures कॉन्ट्रैक्ट एक स्टैंडर्डाइज लीगल कॉन्ट्रैक्ट है जहां पर आप कुछ भी खरीद या बेच सकते हैं। एक प्री डिटरमाइंड प्राइस होता है और एक स्पेसिफाइड टाइम होता है जहां पर ये प्रोडक्ट या फिर एसेट का आपको डिलीवरी भी देना पड़ता है। अब यहां पर स्पेसिफाइड टाइम मतलब ये हो गया Futures कॉन्ट्रैक्ट का एक्सपायरी। प्री डिटरमाइंड प्राइस, आप खरीद रहे हैं या फिर बेच रहे हैं, प्राइस पहले से डिसाइड किया होता है। और ये सब ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा नया कॉन्सेप्ट है, ये पहले से चलता आ रहा है। कौटिल्य अर्थशास्त्र में भी आपको दिखाई पड़ता है कि किस प्रकार से फार्मर्स के लिए एक ऐसा मैकेनिज्म बनाया गया था। यहाँ पर एग्जाम्पल के साथ समझने की कोशिश करते हैं। सपोज एक फार्मर है जिसकी कॉटन की खेती है और अभी प्राइस चल रहा है 100 रुपये, अभी तक माल बना नहीं है, लेकिन वो अभी के अभी कॉन्ट्रैक्ट कर देना चाहता है, तो होलसेलर से मिलता है। होलसेलर भी कहता है मैं तैयार हूँ भाई, 100 रुपये मैं खरीद लूंगा। तो ये दोनों अपने साइड की सेफ्टी इंश्योर कर रहे हैं। फार्मर को क्या है, अगर प्राइस 3 महीने बाद नीचे चला गया तो मुझे कम पैसे मिलेंगे। होलसेलर को डर है कि बाय चांस अगर 3 महीने बाद प्राइस ऊपर चला गया तो मुझे महंगे में खरीदना पड़ेगा, मेरा प्रॉफिट कम हो जाएगा या फिर शायद मुझे लॉस भी हो सकता है। इसीलिए पहले से ये कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है। एक स्पेसिफाइड टाइम होता है, एक्सपायरी है 3 महीने की, मतलब 3 महीने बाद हो गया हमारा एक्सपायरी और प्राइस अभी से डिटरमाइन हो गया है और वो हो गया 100 रुपये का। तो जैसे जैसे इवॉल्व होता गया फाइनेंशियल मार्केट, ये सारा मैकेनिज्म फाइनेंशियल मार्केट में भी आता गया, स्टॉक्स में, इंडेक्सेस में भी आता गया। तो इसी प्रकार से हम अभी समझने की कोशिश करते हैं कि स्टॉक में ये कैसे काम करता है। एग्जाम्पल के लिए हम रिलायंस को ही कंसिडर करने वाले हैं। अभी करंट मार्केट प्राइस चल रहा है 2401 रुपीस का। ये है स्पॉट मार्केट, कैश मार्केट जो हम बोलते हैं उसे स्पॉट मार्केट भी कहा जाता है। तो ये स्पॉट प्राइस हो गया। Futures मार्केट में जुलाई के फ्यूचर में 2409 रुपीस का प्राइस चल रहा है। तो ये जो डिफरेंस चलता है यहाँ पर, अगर ये डिफरेंस ज़्यादा होता है, मतलब Futures का price current market price spot price से ज़्यादा चल रहा है तो उसे कहा जाता है प्रीमियम। अगर नीचे चल रहा होता है तो उसे डिस्काउंट कहा जाता है। अब यहाँ पर ये जो एक्सपायरी होती है जुलाई फ्यूचर, तो हर एक महीने की एक्सपायरी होती है, उसमें जो लास्ट थर्सडे होता है वही एक्सपायरी होती है स्टॉक्स के लिए। लॉट साइज के बारे में बात करें तो ये 250 है। अब यहाँ पर Futures में कैसा रहता है, ये स्टैंडर्डाइज रहता है, ये एनएसई डिक्लेयर करता है। आप यहाँ पर 10 शेयर्स में करना चाहते हैं, 20 शेयर्स में करना चाहते हैं, ऐसा नहीं चलेगा। एनएसई ने डिसाइड किया है उसी लॉट में आपको करना पड़ेगा। तो लॉट साइज 250 है, मतलब ये पूरा Futures का एक कॉन्ट्रैक्ट 250 शेयर्स का है। ढाई सौ ढाई सौ शेयर्स में आप यहाँ पर कर पाएंगे। आपको 10 चाहिए, आपको 100 चाहिए, नहीं चलेगा, 250 के मल्टीपल में आपको यहाँ पर काम करना पड़ेगा। तो कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू अगर बात करें तो वो हो गई 6 लाख की। ये कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू कैसे आई है, ये ढाई सौ इंटू चौबीस सौ आप करेंगे तो आपको ये 6 लाख का कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू मिल जाएगा। मतलब 6 लाख का माल है रिलायंस का, ये जो स्टॉक है 250 शेयर्स का, Futures का कॉन्ट्रैक्ट एक्चुअली 6 लाख का है, लेकिन अप्रॉक्सीमेटली आपको जो मार्जिन देना पड़ेगा इसमें ट्रेड करने के लिए ये 1.36 लाख का होने वाला है। यहाँ पर मार्जिन क्यों मिलता है, ये कॉन्सेप्ट क्या है, ये रीजन है कि भाई आप शेयर्स में थोड़ी लेन देन कर रहे हैं, आप तो सिर्फ एक कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं, लेकिन कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं तो बिना पैसे कुछ नहीं होता है, तो एक आपको मार्जिन देना पड़ता है। भाई ये कॉन्ट्रैक्ट है या इतना पैसा मैं अभी टेबल पर रख रहा हूँ, बाकी जब हम डील करेंगे, जब वो टाइम आएगा तब पूरा पैसा दे दूंगा। इसीलिए एक अप्रॉक्सीमेटली मार्जिन लिया जाता है। हर एक शेयर में आपको ये अलग अलग दिखाई पड़ता है, जिस प्रकार से शेयर की वॉलेटिलिटी रहती है उस प्रकार से मार्जिन डिपेंड करता है। लेकिन यहाँ पर रिलायंस में अप्रॉक्सीमेटली 1.36 लाख का मार्जिन चल रहा है, 6 लाख का कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू है। तो इस हिसाब से ये बेसिक डिटेल्स हो गया कि फ्यूचर में किस प्रकार से काम होता है। तो अब यहाँ पर रिलायंस का सपोज मुझे फ्यूचर खरीदना है, लेकिन कोई फ्यूचर क्यों खरीदेगा, डायरेक्टली शेयर यहाँ पर खरीद क्यों नहीं लेते कैश मार्केट से? तो सबसे पहला रीजन ये है कि सपोज मुझे अभी के अभी यहाँ पर रिलायंस के शेयर्स खरीदने हैं, लेकिन मेरे पास पैसे नहीं है। मुझे पता है 5 दिन के पास मुझे पैसे मिलने वाले हैं, एक पार्टी का पेमेंट आने वाला है, सैलरी मिलने वाली है, और अभी मुझे प्राइस बहुत अच्छा नजर आता है, रिलायंस करंट मार्केट प्राइस पे बहुत अच्छा इन्वेस्ट करने के लिए, लेकिन पैसे नहीं है। तो मैं क्या करूँ, मेरे पास थोड़े पैसे है, मैं अभी वो दे देता हूँ, जब मेरे पास पैसे आ जाएंगे बाद में मैं पेमेंट कर दूंगा।
इसीलिए Futures का इस्तेमाल होता है इन्वेस्टमेंट के लिए, कई बार इस प्रकार से इन्वेस्ट किया जाता है। दूसरा रीज़न क्या होता है? दूसरा रीज़न है स्पेकुलेशन। मुझे लगता है रिलायंस ऊपर जाएगा, अब मैं कैश मार्केट में अगर खरीदूंगा, मेरे पास अगर 6 लाख रुपए है तो 6 लाख के शेयर्स जितने आएंगे कैश मार्केट में 250 शेयर्स आएंगे, लेकिन 6 लाख में ही Futures में आप कितने सारे लॉट उठा सकते हैं, तो आपकी क्वांटिटी बढ़ जाती है, ज़्यादा प्रॉफिट हो सकता है, इसीलिए यहाँ पर Futures में खरीद सकता हूँ। एक हो गया स्पेकुलेशन, दूसरा यहाँ पर इन्वेस्ट करना है, ये रीज़न हो सकता है। सपोज यहाँ पर फ्यूचर सेल करना है, ऐसा नहीं है कि Futures हम सिर्फ खरीद सकते हैं, Futures हम सेल भी कर सकते हैं। तो Futures में सेल क्यों करूंगा, उसके क्या रीजंस हैं। एक रीजन तो ये है कि मेरे डीमैट अकाउंट में ऑलरेडी 250 शेयर्स हैं, मतलब जो लॉट साइज है उतने शेयर्स मेरे पास पड़े हुए हैं और मुझे लगता है कि रिलायंस में गिरावट हो सकती है, लेकिन मुझे रिलायंस बेचना नहीं है। अगर मैं बेच दूंगा तो मुझे कैपिटल गेन्स टैक्स लगेगा। ऐसा हो सकता है कि मेरे पास रिलायंस 400-500 के भाव के चल रहे हैं, अगर मैं अभी बेच दूंगा तो अभी मुझे तगड़ा टैक्स भी देना पड़ेगा। इससे अच्छा है मैं रिलायंस के Futures को शॉर्ट कर देता हूं, मतलब सेल कर देता हूं। अगर मैंने रिलायंस के Futures को सेल कर दिया और स्टॉक कंटिन्यूअसली नीचे आता गया तो ये जो 250 शेयर्स मेरे डीमैट अकाउंट में है उसमें मुझे लॉस होगा, लॉस बढ़ता जाएगा, लेकिन ये जो फ्यूचर मैंने सेल किया है उस पर प्रॉफिट बढ़ता जाएगा, तो मुझे actually no profit no loss होगा, इसीलिए भी हम सेल कर सकते हैं। तो ये हो गया एक्चुअली हेजिंग हो गया, मतलब मेरे पास पोजीशन बनी हुई है, इन्वेस्टमेंट किया हुआ है, रिस्क है गिरने का, तो वो रिस्क को रिड्यूस करने के लिए मैंने फ्यूचर बेचा, तो ये हो गया हेजिंग। दूसरा है स्पेकुलेशन। मुझे लगता है कि स्टॉक में गिरावट हो सकती है, मेरे पास शेयर्स नहीं है, डीमैट अकाउंट में नहीं है, लेकिन मुझे लगता है कि अभी रिलायंस गिरने वाला है, मेरी एनालिसिस के हिसाब से स्टॉक 100-200 रुपये आराम से गिर सकता है, मुझे पैसा कमाना है, तो मैंने यहाँ पर Futures बेच दिया। तो इस प्रकार से ये कुछ रीजंस हैं कि क्यों मैं Futures बेच सकता हूँ। तो यहाँ पर जब भी ये सवाल आता है कि Futures मार्केट में क्यों काम करें, कैश मार्केट में डायरेक्टली कर सकते हैं, तो इसका बड़ा जवाब यह है कि कैश मार्केट में आप शॉर्ट नहीं जा सकते। अगर आपको लगता है कि मंदी होने वाली है शेयर में, आप कैश मार्केट में अपनी होल्डिंग है उसे तो बेच सकते हैं, लेकिन एडिशनल शेयर्स बेचेंगे तो कैसे, तो आप Futures का इस्तेमाल करते हैं। इस प्रकार से Futures मार्केट में आपको ट्रेडिंग होता हुआ नजर आता है। अब यहाँ पर फ्यूचर्स ट्रेडिंग के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। ये ऑलरेडी एक लेवरेज इंस्ट्रूमेंट है जिसमें हाई रिस्क और रिवॉर्ड रहता है। लेवरेज इंस्ट्रूमेंट मतलब क्या है, ऑलरेडी यहाँ पर मार्जिन दिया हुआ रहता है। आप 6 लाख का जो रिलायंस है ना, आप वो सिर्फ 1.25 लाख में ट्रेड कर रहे हैं। 6 लाख के शेयर्स हैं, 250 शेयर्स मतलब उसकी वैल्यू 6 लाख की होती है। अगर आपको कैश मार्केट में चाहिए 6 लाख तुरंत आपको देने पड़ेंगे, वरना आपको वो शेयर्स नहीं मिलते हैं। फिर भी आप वो Futures में 1.25 लाख में खरीद सकते हैं, मतलब ऑलरेडी आप यहाँ पर मार्जिन पे ही काम कर रहे हैं। और जब यहाँ पर ओवर लिमिट हो जाते हैं लोग, तभी आपको बहुत लॉस देखने को मिलता है। मेरे हिसाब से फ्यूचर्स ट्रेडिंग आपको तभी प्रेफर करनी चाहिए जब आप पूरा पैसा एक्चुअली दे सकते हैं, दे सकते हैं फिर भी आप Futures में ले रहे हैं, ये सब मैं समझ सकता हूं। बाकी का पैसा ब्लॉक नहीं करना चाहते हैं, उसे आप ठीक से यूटिलाइज करना चाहते हैं दूसरी जगह पे, ये सब ठीक है। लेकिन जब तक आप यहां पर अफोर्ड ही नहीं कर सकते हैं, 1.25 लाख ही है फिर भी आप रिलायंस का फ्यूचर खरीद रहे हैं, 6 लाख का माल खरीद रहे हैं, तो रिस्क आपका बहुत ही ज्यादा बढ़ जाता है।
यहाँ पर कभी भी ये सोचकर हमें पोजीशन नहीं बनानी है कि मार्जिन मिल रहा है ना, पोजीशन बना लेते हैं, क्योंकि जो आपका रिस्क है वो तो टोटल कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू पे ही रहने वाला है। अब यहाँ पर मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। सपोज आपके पास 1.36 लाख ही है, अगर आप डायरेक्टली कैश में खरीदेंगे तो आपको 56 शेयर्स मिलेंगे, लेकिन अगर आप Futures में खरीदेंगे तो आपको 250 शेयर्स मिलेंगे। लोग कैलकुलेशन क्या करते हैं, आपने फ्यूचर खरीदा, आप सीधा ऊपर का कैलकुलेशन करते हैं, ये सिर्फ दस रुपये भी बढ़ गया तो भी मुझे ढाई हज़ार का प्रॉफिट होगा, सौ रुपये बढ़ गया मुझे पच्चीस हज़ार का प्रॉफिट होगा, ये सब कैलकुलेशन करते हैं। लेकिन नीचे का कैलकुलेशन करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कैपिटल रहेगा नहीं तो मार्केट में भी नहीं रह पाएंगे। सपोज आपने फ्यूचर खरीद लिया, आपने Futures खरीदा है, ढाई सौ शेयर्स आपके पास आ गए, आए नहीं है, लेकिन Futures की जो कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू उसी प्रकार से होती है, और स्टॉक बाय चांस दस परसेंट गिर गया। अभी दस परसेंट गिरेगा मतलब कितना लॉस होगा, छः लाख का कॉन्ट्रैक्ट का वैल्यू है, दस परसेंट गिरा मतलब सिक्सटी थाउजेंड का लॉस हुआ आपके एक Futures के लॉट में, आपका फोर्टी फोर परसेंट का कैपिटल चला गया। इसीलिए जब तक आप पूरा अफोर्ड नहीं कर सकते हैं तब तक आपको Futures में ट्रेड करने से बचना चाहिए। बहुत ही ज़्यादा रिस्की हो सकता है, क्योंकि ऑलरेडी एक लेवरेज पोजीशन है, ऑलरेडी आपको जो छः लाख का माल है सवा लाख में मिल रहा है। इसमें भी यहाँ पर कई लोग क्या करते हैं, ब्रोकर से मार्जिन लेते हैं, वो जो मार्जिन ट्रेडेड फंड होते हैं उसका इस्तेमाल करते हैं। ये सब करने से अवॉइड करना चाहिए, वरना एक ही झटके में आपका कैपिटल वाइप हो सकता है। अब Options को समझने की कोशिश करते हैं। Options एक ऐसा फाइनेंशियल डेरिवेटिव है जो कि बायर्स को राइट देता है, लेकिन ऑब्लिगेशन नहीं है, टू बाय और sell an underlying asset at an agreed upon price and date. मतलब यहां पर भी एक्सपायरी पहले से डिसाइडेड होती है, प्राइस पहले से डिसाइडेड होता है, और जो ऑप्शन खरीदता है उसको ये राइट है, लेकिन ऑब्लिगेशन नहीं है कि वो बाय या सेल करना ही करना है। यहाँ पर Call और Put Options रहते हैं जो कि ऑप्शन स्ट्रेटेजीज हम बना सकते हैं। यहाँ पर हेजिंग के लिए, इनकम के लिए और स्पेकुलेशन के लिए इसका इस्तेमाल होता है। अब यहाँ पर भी हम रिलायंस का ही एग्जांपल लेते हैं। करंट मार्केट प्राइस क्या चल रहा है, दो हज़ार चार सौ एक चल रहा है। जुलाई का दो हज़ार पाँच सौ का Call चल रहा है twenty six point five. अब ये क्या है, अब यहाँ पर देखिए Futures में कैसा रहता है, जो प्राइस चल रहा रहता है करंट मार्केट प्राइस, उससे थोड़ा बहुत प्रीमियम या थोड़ा बहुत डिस्काउंट पे उसका Futures का भी प्राइस चलता है। और जैसे जैसे current market price, spot price ऊपर नीचे होगा, बस उसी प्रकार से Futures का प्राइस आपको ऊपर नीचे होता हुआ नजर आता है। उसमें बाकी कुछ नहीं रहता है, आपको खरीदना है खरीदिए, बेचना है बेचिए, वो प्राइस आपको दिया हुआ है, आप ज़्यादा वहां पर आप कुछ कर नहीं सकते। लेकिन Options में जब हम आते हैं तो वहां पर अलग अलग स्ट्राइक प्राइस आपको मिलेगी, कौन से प्राइस पे आप काम करना चाहते हैं, आपको बहुत से Options मिल जाते हैं। तो यहां पर Call ऑप्शन है और Put ऑप्शन रहता है। तो Call ऑप्शन में सपोज two thousand five hundred का Call मैं यहां पर मैं काम करना चाहता हूं, यहां पर एक प्राइस दिया गया है ये twenty six point five. अब ये क्या है twenty six point five, ये हो जाता है प्रीमियम। यहां पर आप कुछ काम करना चाहते हैं, तो ये एक प्रीमियम वैल्यू है जिसके बेसिस पे आप यहाँ पर राइट खरीदेंगे या बेचेंगे, मतलब ये ऑप्शन खरीदेंगे या बेचेंगे तो एक प्राइस होता है जिसके बेसिस पे काम होगा। तो ये वो प्राइस हो गया 26.5। लॉट साइज क्या चल रहा है, 250 का है, तो अगर आप इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो प्रीमियम अमाउंट आ जाएगा 6625 का। तो ये प्रीमियम अमाउंट है, ये प्राइस चल रहा है, इसके बेसिस पे आप ऑप्शन को खरीदेंगे या बेच सकते हैं। अलग अलग स्ट्राइक प्राइस का आपको अलग अलग प्राइस मिलता है। करंट मार्केट प्राइस सपोज चल रहा है 2400, 2500 का 26.5 है। अब जितना ऊपर जाएंगे 2600 जाएंगे तो ये प्राइस और कम होता जाएगा, जितना ऊपर जाएंगे उतना आपको प्राइसेस कम होते हुए कॉल में नजर आएंगे। अब यहाँ पर सपोज मुझे 2500 का कॉल खरीदना है, लेकिन ऐसा कोई क्यों करेगा, कोई क्यों यहाँ पर कॉल खरीदना चाहेगा, उसके पीछे का उसका मोटिव क्या हो सकता है? तो सबसे पहला मोटिव ये हो सकता है कि भाई मुझे लगता है कि स्टॉक मजबूत है, 2500 के ऊपर जाता है तो ये स्टॉक मजबूत हो जाएगा और मुझे तभी खरीदना है जब ये मजबूत हो जाएगा, वरना मुझे इंटरेस्ट नहीं है स्टॉक में, रिलायंस में इंटरेस्ट नहीं है। मजबूत हो गया एक बार, ठीक है मैं खरीदना चाहता हूँ, तो 2500 का कॉल मैंने खरीद लिया, क्योंकि ये मुझे एक राइट देता है, राइट मतलब एक हक देता है कि अगर ये स्टॉक 3000 तक भी पहुंच गया ना तो भी मुझे ये हक है कि मैं 2500 में वो शेयर खरीद सकता हूं। इसीलिए कोई 2500 का कॉल खरीद सकता है, या फिर कोई भी, कोई भी स्टॉक में कोई भी स्ट्राइक प्राइस का अगर कोई कॉल खरीदता है तो उसके पीछे का एक मोटिव ये हो सकता है कि भाई स्टॉक स्ट्रांग है, स्ट्रांग होता है, इसके ऊपर मुझे खरीदना है, मुझे हक मिलता है कि मैं यहाँ पर इसी प्राइस पे स्टॉक को खरीद सकता हूँ। दूसरा क्या है, दूसरा है स्पेकुलेशन। मुझे लगता है कि स्टॉक ऊपर जा सकता है, अगर स्टॉक ऊपर जाता है तो ये जो प्रीमियम है ना, वो जो छब्बीस रुपये पचास पैसे का, वो भी ऊपर चला जाता है। सपोज अभी स्टॉक चल रहा है 2400, अभी 2500 के ऊपर ये वाला आदमी खरीदना चाहता है, वो तो वेट करेगा, वो इन्वेस्टमेंट के लिए आया है, स्पेकुलेशन के लिए नहीं आया है। लेकिन सपोज स्टॉक 2400 से 2450 भी पहुंच गया तो वो जो छब्बीस रुपये पचास पैसे का प्रीमियम है वो तीस रुपये हो सकता है। तो जो इंक्रीज हुआ वो प्रीमियम में, उसमें भी कई लोग यहाँ पर ट्रेड करके निकल जाते हैं, अपना प्रॉफिट हो गया, तो ये हो जाता है स्पेकुलेशन। ये दो रीजंस हो सकते हैं कि क्यों कोई कॉल खरीद सकता है। अभी कोई कॉल खरीद रहा है तो ऑफकोर्स सामने कोई बेचने वाला भी होगा, तो कोई 2500 का कॉल बेचेगा क्यों? तो यहाँ पर एक रीज़न ये हो सकता है कि मेरे पास डीमैट अकाउंट में 250 शेयर्स हैं, मुझे लग रहा है कि स्टॉक वीक हो गया है, स्टॉक में गिरावट देखने को मिल सकती है और इस एक्सपायरी ये स्टॉक 2500 के ऊपर नहीं जाएगा। एक्सपायरी रहती है, जो मंथ एंड रहता है, थर्सडे रहता है, वो एक्सपायरी है, यहाँ तक ये स्टॉक अभी 2500 के ऊपर नहीं जा पाएगा। तो इसीलिए मुझे लगता है कि मुझे ये कॉल बेच देना चाहिए, तो मैंने 2500 का कॉल बेच दिया। अगर मैं कोई कॉल बेचता हूँ तो मुझे डाउन साइड में भी थोड़ा बहुत प्रोटेक्शन मिल जाता है। जितना प्रीमियम अमाउंट मैंने कलेक्ट किया है, इस केस में कुछ 6600 के आसपास था, तो उतना डाउन साइड में प्रोटेक्टेड हो गया। अगर वो वैल्यू जो है 250 शेयर्स की उतनी नीचे जाती है तो मुझे उतने तक तो लॉस नहीं होने वाला है। तो इस प्रकार से कई लोग यहाँ पर काम करते हैं।
दूसरा हो जाता है स्पेकुलेशन। स्पेकुलेशन में क्या है, स्टॉक नहीं है डीमैट अकाउंट में, मुझे लग रहा है कि भाई ये 2500 के नीचे ही रहेगा एक्सपायरी में, तो मैं यहाँ पर वो कॉल बेच सकता हूँ। तो ये दो रीजंस हो सकते हैं कि क्यों कोई कॉल बेच भी सकता है। अब नेक्स्ट आता है Put ऑप्शन पे। करंट मार्केट प्राइस चल रहा है 2401, जुलाई का 2300 का Put, इसका प्रीमियम है 19.5 रुपीस, लॉट साइज 250, तो प्रीमियम अमाउंट है 4875। तो जो भी काम होगा 19.5 रुपीस चल रहा है, तो ये एक प्राइस दिया गया है जिसके बेसिस पे आप Put ऑप्शन को खरीदेंगे या बेचेंगे। लॉट साइज ये है तो एक्चुअली अमाउंट ये हो जाता है, ये प्राइस रहता है, लॉट साइज रहता है, इसको मल्टीप्लाई करके आपको पेमेंट करना रहता है या फिर इतना प्रीमियम आपको रिसीव होता है। आप अगर Put ऑप्शन खरीद रहे हैं तो इतना आपको पेमेंट करना पड़ेगा और अगर आप Put ऑप्शन बेच रहे हैं तो इतना आपको मिल जाता है। यहाँ पर भी कैसा है, जैसे जैसे आप नीचे जाएंगे, अभी प्राइस चल रहा है 2400, अगर आप 2300 से नीचे के स्ट्राइक प्राइस पे जाएंगे, 2200 के स्ट्राइक प्राइस पे जाएंगे, तो इसका जो वैल्यू रहेगा, जो प्रीमियम रहेगा और कम होता जाएगा। जैसे जितना आप दूर जाते जाएंगे उतना इसका वैल्यू कम होता जाएगा। अब यहाँ पर हम समझने की कोशिश करते हैं कि क्यों कोई 2300 का Put खरीदेगा। तो यहाँ पर सबसे पहला रीज़न यह है कि मेरे पास डीमैट अकाउंट में 250 शेयर्स पड़े हैं, मतलब एक लॉट पड़ा हुआ है और मुझे लगता है कि ये स्टॉक 2300 के नीचे जाएगा तो इसमें बहुत वीकनेस आ सकती है, स्टॉक इजीली और भी ज़्यादा 300-400 रुपये नीचे जा सकता है। तो मैं यहाँ पर Put खरीद देता हूँ क्योंकि Put मुझे ये राइट देता है, मुझे ये हक देता है कि मैं 2300 पे स्टॉक को बेच सकता हूँ। भले ही ये स्टॉक 2000 पे भी चला जाए, 1000 पे भी चला जाए, लेकिन मेरे पास अगर 2300 का Put है तो मुझे ये हक है कि मैं 2300 में ही अपने स्टॉक बेच सकता हूं। दूसरा रीजन हो जाता है स्पेकुलेशन। मुझे लगता है कि स्टॉक गिरेगा, तो अभी ये 2300 आए ना आए, अगर ये 40-50 रुपए भी गिर जाता है तो इसका जो प्रीमियम का वैल्यू है, यहाँ पर 19-20 रुपीज़ चल रहा था, वो इजीली 25 तक जा सकता है, तो वो मैं बेच के प्रॉफिट कमा लूंगा। तो ये भी एक रीज़न होता है। अब कोई यहाँ पर 2300 का Put बेचना क्यों चाहेगा, इसका एक रीज़न ये हो सकता है कि भाई मुझे 250 शेयर्स खरीदने हैं, मेरे पास है नहीं, मुझे इन्वेस्ट करना है रिलायंस में, लेकिन मुझे लगता है कि 2400 इतना अच्छा प्राइस नहीं है, अगर 2300 आ जाता है तो अच्छा प्राइस है जहां पर मैं इन्वेस्ट करना चाहूँगा, 250 शेयर्स मुझे खरीदने हैं, तो मैंने यहाँ पर Put बेच दिया। अगर स्टॉक 2300 आ जाता है या उसके नीचे आ जाता है तो मैं यहाँ पर 250 शेयर्स खरीद लूँगा, लेकिन बाय चांस ऐसा नहीं होता है, एक्सपायरी तक 2300 के ऊपर ही रहता है स्टॉक, आता ही नहीं है नीचे, तो जो दो मैंने प्रीमियम कलेक्ट किया रहेगा, जो वो 4800 के आसपास का अमाउंट था, वो मेरा प्रॉफिट हो जाएगा। दूसरा रीज़न क्या हो सकता है, यहाँ पर भी स्पेकुलेशन, मुझे लगता है 2300 तक स्टॉक यहाँ पर नहीं आएगा, ये एक्सपायरी पूरी इसके ऊपर ही निकल जाएगी, तो मैं 2300 का Put बेच सकता हूँ। तो ये कॉन्सेप्ट मैंने आपको समझाने की कोशिश की है कि कैसे कॉल और Put काम करते हैं, इसके पीछे खरीदने वाले का बेचने वाले का माइंडसेट क्या रहता है, कैसे यहाँ पर ट्रेड होते हैं, ये मैंने आपको बता दिया है कि माइंड से जैसे समझने की कोशिश करेंगे तो Call और Put के डेफिनेशन पढ़ने की हमें ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। अब यहाँ पर options trading में कैसा है, जैसा Futures में वैसे ही Options भी लेवरेज्ड होते हैं, क्योंकि यहाँ पर भी एक्चुअली कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू तो 250 की ही है जो लॉट, लॉट साइज चल रही है, लेकिन यहाँ पर भी आपको मार्जिन मिल जाता है। Risk reward ratio, risk reward भी आपको काफ़ी ज़्यादा हाई रहता है, क्योंकि ऑलरेडी एक लेवरेज पोजीशन है, उसमें भी आप कई बार मार्जिन ले लेते हैं ब्रोकर से, तो आपका लेवरेज और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो यहाँ पर कमाने का मौका भी ऑफकोर्स बढ़ा है, रिस्क भी बढ़ा है, ये दोनों ध्यान रखना चाहिए। तो यहाँ पर जनरली लोगों को नुकसान कब होता है, जब ये बहुत ही ज़्यादा लालची हो जाते हैं। अगर मार्केट में कोई सडन मूवमेंट आता है ना, तो प्रीमियम ईजिली 2-3 गुना हो जाते हैं और कई बार बड़े मूवमेंट आते हैं तो 10 गुना भी होते हुए नजर आते हैं। और जनरली लोग ये Options खरीदते हैं, एक्सपेक्ट करते हैं कि ऐसा ही कुछ होगा और पूरा कैपिटल इनका चला जाता है। अब जैसे कि मैंने एग्जांपल दिया, 2300 का Put अगर खरीदते हैं, 19.5 का चल रहा है, अगर तेज़ी से स्टॉक चालीस, चालीस पचास रुपये गिर जाएगा, 100 रुपये गिर जाएगा, 2400 चल रहा है, 2300 अगर वो आ जाता है तो वो जो 19.5 है ना उसका ईजिली 40 हो जाएगा। तो मतलब आपने पैसा कितना डाला Put खरीदने में, 4800 के आसपास, उतना ही आपको प्रॉफिट हो रहा है, मतलब 100% का प्रॉफिट हो रहा है। तो लोग बार-बार ही एक्सपेक्ट करते हैं और जितना ज़्यादा वो ट्रेड करते जाते हैं कई बार उनको लॉस होता जाता है और पूरा कैपिटल यहाँ पर चला जाता है। यहाँ पर यह समझना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि भले ही ऑप्शन बाइंग में आपको कैपिटल कम चाहिए, अगर आपको वो 2300 का रिलायंस का Put खरीदना है तो आपको 4800, 5000 उतना ही पैसा चाहिए, लेकिन तब तक आपको वो नहीं खरीदना चाहिए जब तक आपके रिस्क मैनेजमेंट को वो सूट नहीं करता। मैं यहाँ पर वो जो स्पेकुलेशन के लिए करते हैं उनको ये बता रहा हूँ कि जब तक आपके रिस्क मैनेजमेंट में बैठता नहीं है तब तक नहीं करना चाहिए। जनरल रूल क्या है कि अपने कैपिटल का 1% का रिस्क लेना है। थोड़ा और समझाने की कोशिश करूं तो सपोज आप कोई ट्रेड लेते हैं, मुझे लगता है कि भाई ये स्टॉक ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा, उसके बेसिस पे आप कोई ट्रेड लेना चाहते हैं कैश मार्केट में, डेरिवेटिव मार्केट में, तो उसका जो स्टॉप लॉस होता है, सपोज वो अमाउंट 5000 का है तो वो 1% का होना चाहिए। आपका कैपिटल 5 लाख का है तो 5000 होता है, उस हिसाब से आपको यहाँ पर काम करना चाहिए। 1% से ज़्यादा रिस्क आपको नहीं लेना चाहिए, बिगनर्स के लिए जनरल रूल यहाँ पर माना जाता है। तो सपोज हमने यहाँ पर सोच लिया कि भाई रिलायंस गिरने वाला है और मुझे 2300 का Put खरीदना है, मैं यहाँ पर वो 4870 रुपये का पचहत्तर रुपये का पेमेंट कर दूंगा, Put मैंने खरीद लिया और अज्यूम करते हैं कि मेरा जो स्टॉप लॉस है 2000 का है, मतलब 2000 का लॉस हो जाएगा मुझे, मतलब ये 4875 जो पेमेंट किया है वो कम होते होते हुए यहाँ पर 2000 और कम हो गया इसमें से, तो मैं यहाँ पर निकल जाऊँगा, ये मेरा स्टॉप लॉस हो गया। भले ही मैं ये Put 4875 में खरीद सकता हूं, लेकिन फिर भी मुझे नहीं खरीदना चाहिए। मान लीजिए मेरे अकाउंट में सिर्फ इतने ही पैसे हैं, पाँच हज़ार पैसे, पाँच हज़ार रुपये हैं, पाँच हज़ार रुपये मैंने एक Put खरीद लिया, इसका स्टॉप लॉस मेरे सिस्टम के हिसाब से 2000 रुपये बैठ रहा है। अगर मुझे by chance stop loss hit करना पड़ा, मान लीजिए 99% की एक्यूरेसी है, फिर भी अगर 1% का भी चांस है कि मुझे लॉस हो सकता है और बाय चांस वो 1% ही आया तो मुझे परसेंट का लॉस होगा अपने कैपिटल पे, बाद में ट्रेड ही नहीं कर पाएंगे, इसका कोई मतलब नहीं है। तो देखा जाए वन परसेंट के रूल के हिसाब से यहाँ पर मेरा स्टॉप लॉस दो हज़ार है, तो आपका कैपिटल दो लाख होना चाहिए, तभी आपको ये पाँच हज़ार का पुट खरीदना चाहिए। गलती क्या होती है, पाँच दस हज़ार ही है, पुट खरीद लिया क्योंकि देखा था भाई, वो बोला था दोस्त ने कि भाई ये इतना डबल हो गया, पुट ट्रिपल हो गया, पैसा ट्रिपल हो गया, लेकिन उसने पूरा पैसा कहाँ लगाया था, आप अपना पूरा पैसा क्यों लगा रहे हैं। तो दस हज़ार का कैपिटल है तो उस पर आप इतना बड़ा रिस्क लेते हैं तो आपका कैपिटल जल्दी वाइप आउट हो जाता है। ये ध्यान में रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि Futures & Options में जितना ज़्यादा पैसा बन सकता है उतना ही पैसा यहाँ पर आप गंवा भी सकते हैं। ये जल्दी समझ जाएंगे, कैपिटल बचा के रखेंगे तो यहाँ पर मौका मिलेगा, आगे आप कमा सकते हैं। अब Futures & Options दोनों को अगर हम कंपेयर करते हैं, यहाँ पर बहुत सी इंटरेस्टिंग चीज़ें आपको सीखने को मिलेगी। Futures आपको रिलेटिवली इजी लगेगा समझने के लिए, ट्रेड करने के लिए। ये कैश ट्रेडिंग के समान ही है, इसमें कोई ज़्यादा फर्क नहीं है, क्योंकि इसमें कोई स्ट्राइक प्राइस ऐसा है ही नहीं। जो भी कैश कैश मार्केट में प्राइस चल रहा है उस हिसाब से थोड़ा बहुत प्रीमियम के या डिस्काउंट लगा के आपको Futures में भी वो प्राइस मिल जाता है। जो थोड़ा बहुत आपको एडिशनल चीज़ें सीखनी पड़ती है वो ये होता है कि भाई लॉट साइज फिक्स है, इसमें भी कोई सीखने में बहुत टाइम नहीं लगता। एक मार्जिन सिस्टम होता है, वो भी आपको मार्जिन कैलकुलेटर में मिल जाता है कि कितना क्या मार्जिन है, ये भी आपको इजीली पता चल जाता है। और यहाँ पर एक एक्सपायरी होती है, तो ये एक थोड़े से कॉन्सेप्ट हैं जो कि सीखना पड़ता है, उसके बाद आप Futures में इजीली काम कर सकते हैं। और यहाँ पर एक और चीज़ है कि यहाँ पर आप शॉर्ट भी हो सकते हैं, मतलब मंदी भी खेल सकते हैं। कैश मार्केट में मंदी नहीं खेल सकते हैं, Futures मार्केट में खेल सकते हैं। ये बेसिक चीज़ें आपने सीख ली तो आप Futures मार्केट में ईजिली काम कर सकते हैं। यहाँ पर सिर्फ एक चीज़ का ध्यान रखना है, आपका रिस्क मैनेजमेंट जब आपको अलाउ करे तभी आपको Futures में ट्रेड करना चाहिए। जस्ट मैंने आपको बताया दो लाख का कैपिटल है, दो हज़ार का रिस्क है, तो ही आपको वो पुट खरीदना चाहिए था, बस उसी हिसाब से, क्योंकि यहाँ पर लॉट साइज में काम होता है। मेरे पास सपोज दस हज़ार ही है और मेरे हिसाब से मेरा जो वन परसेंट का रूल बैठता है उस हिसाब से अगर मैं काम करता हूँ तो सौ रुपये का ही मुझे रिस्क लेना चाहिए। मुझे आईटीसी में सपोज एक ट्रेड भी मिल गया, वहाँ पर स्टॉप लॉस पर शेयर मेरा बीस रुपये का पड़ रहा है तो मैं पाँच शेयर खरीद के काम कर सकता हूँ। लेकिन ऐसा हम Futures में नहीं कर सकते हैं, क्योंकि Futures में लॉट साइज पहले से डिसाइड किए हुए थे और उसमें अगर स्टॉप लॉस के हिसाब से अपना बैठता है, अपना कैपिटल के हिसाब से, तो ही हमें वो ट्रेड लेना चाहिए। तो उसके लिए जनरली कैपिटल थोड़ा सा बड़ा चाहिए। तो एक बार रिस्क मैनेजमेंट अलाउ करता है उसके बाद आप Futures में इजीली काम कर सकते हैं। यहाँ पर ज़्यादा कोई सीखना समझना जैसा नहीं है। कैश मार्केट में जो स्ट्रेटेजी लगाते हैं वही आपको यहाँ पर भी लगानी होती है, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। लेकिन जब हम Options के बारे में बात करते हैं तो Options में रिलेटिवली ये सीखना थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है। नामुमकिन कुछ भी नहीं है, लेकिन थोड़ा यहाँ पर ज़्यादा टाइम देना पड़ता है सीखने के लिए, समझने के लिए, क्योंकि कैश ट्रेडिंग से और Futures Trading से अलग हो जाता है। यहाँ पर बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो कि सीखनी पड़ती है। मार्जिन सिस्टम क्या होता है, मल्टीपल कॉम्बिनेशंस करते हैं Options का। Futures में भी थोड़ा बहुत होता है लेकिन उसमें एक हद तक ही होता है।
Futures and options का थोड़ा बहुत कॉम्बिनेशन किया, लेकिन ऑप्शंस में बहुत कुछ कर सकते हैं। अलग अलग ऑप्शंस का इस्तेमाल करते हैं अलग अलग एक्सपायरी का हम लोग ऑप्शंस यूज़ करके एक स्ट्रैटेजी बना सकते हैं। तो यहाँ पर ये सब सीखना पड़ता है। स्ट्राइक सिलेक्शन भी तो इंपॉर्टेंट है, Futures में ऐसा कुछ है ही नहीं, जबकि ऑप्शंस में कौन से स्ट्राइक प्राइस को खरीदना बेचना कभी का ये सब सब सीखना पड़ता है। और यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट टाइम डीके का इम्पैक्ट क्या होता है ऑप्शंस पे, क्योंकि यहाँ पर एक्सपायरी में Futures में तो देखिए जो प्राइस होता है उस पर वो कैश मार्केट्स का मिल जाता है, सेटल हो जाता है, लेकिन जब ऑप्शंस की भी एक्सपायरी सेम डे पे ही होती है और जब सपोज रिलायंस का शेयर चल रहा है 2400, 2400 के ऊपर के जितने भी कॉल रहेंगे ना उसकी वैल्यू जीरो हो जाएगी और 2400 के नीचे के जितने के पुट रहेंगे उसकी वैल्यू भी जीरो होने वाली है। तो ये जीरो हो जाती है। जल्दी कब जीरो होगी, कम कभी ये टाइम डी के कम रहेगा, इसका इंपैक्ट पूरा ऑप्शंस पे समझना पड़ता है, उस हिसाब से आप बाय सेल करेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पर उसी प्रकार से आपको ट्रेड करना पड़ता है। भले ही ऑप्शन समझना थोड़ा सा डिफिकल्ट ज़रूर है, थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन एक बार अगर हम सीख लेते हैं तो अपॉर्चुनिटीज़ भी आपको यहाँ पर बहुत ज़्यादा मिलती है। ऑप्शंस में हमें यहाँ पर ज़्यादा ऑप्शंस मिलते हैं, जबकि Futures में आपको कोई ज़्यादा ऐसे विकल्प नहीं मिलेंगे। Futures में जो एक चल रहा है उस हिसाब से आपको काम करना है, लेकिन ऑप्शन में अपने रिस्क के हिसाब से आप काम कर सकते हैं। यहाँ पर एग्जाम्पल रिलायंस का ही लेते हैं। सपोज रिलायंस यहाँ पर मुझे लग रहा है कि 2400 से ये गिरने वाला है, तो अभी गिरने वाला है तो डेरिवेटिव में मैं किस प्रकार से पैसा कमा सकता हूँ डाउन साइड से, या तो मैं पुट खरीद लूं, या तो मैं कॉल बेच दूं, या तो मैं Futures बेच दूं। और अज्यूम करते हैं कि मेरा स्टॉप लॉस 2500 रुपये का है, मतलब पर शेयर 100 रुपये का हुआ और लॉट साइज के हिसाब से, Futures के लॉट के हिसाब से 25,000 हो जाता है। अगर मैं Futures बेचता हूं ना तो मेरा जो प्रॉफिट एंड लॉस है वो हर एक रुपये के मूवमेंट पे आपको ऊपर नीचे होता हुआ नजर आएगा और उसी हिसाब से इसका स्टॉप लॉस होगा। 2400 पे अगर मैं Futures को बेच रहा हूँ, 2500 का मेरा अगर स्टॉप लॉस है, 100 रुपये पर शेयर, 250 का लॉट है, तो मेरा पर लॉट जो स्टॉप लॉस हो जाता है 25,000 रुपये का हो जाता है। लेकिन अगर मैं यहाँ पर 2300 का पुट खरीद लेता हूं तो यहाँ पर मेरा जो मैक्सिमम लॉस होगा, जितना प्रीमियम मैंने चुकाया है वो मेरा मैक्सिमम लॉस है, जो कि है 4875 रुपीज़ का, जो कि हमने देखा 19.5 चल रहा है, तो इस हिसाब से अमाउंट निकल कर आता है। तो अगर यहाँ पर मैं और भी कम रिस्क लेना चाहता हूँ तो मैं और दूर जाके पुट खरीद सकता हूँ जहाँ पर प्रीमियम और कम रहेगा। यहाँ पर 2300 का 19.5 चल रहा है, लेकिन अगर मैं 2200 का खरीदूंगा तो इसका प्रीमियम और भी कम होगा, तो मुझे और भी कम प्रीमियम चुकाना पड़ेगा, तो इससे मेरा रिस्क भी कम हो जाएगा। तो यहाँ पर एक बात समझने वाली है कि भाई रिस्क यहाँ पर कम है तो रिवॉर्ड भी कम है, क्योंकि जितना दूर आप पुट खरीदेंगे ना उतना ज़्यादा आपको यहाँ पर प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट गिरता जाएगा, क्योंकि प्रॉफिट कमाने के लिए वो पुट का प्रीमियम बढ़ना चाहिए तब आप पैसे कमाएंगे। तो अगर बहुत ज़्यादा दूर का पुट खरीद रहे हैं तो अगर शेयर बहुत ज़्यादा नहीं गिरा, थोड़ा बहुत ही गिरा, तो पुट का भाव बढ़ेगा ही नहीं। तो ये एक चीज़ है जो कि ऑफकोर्स समझने वाली है, लेकिन मैं ये आपको इसीलिए दिखा रहा हूँ कि ऑप्शंस में आप किस प्रकार से अपने रिस्क मैनेजमेंट के हिसाब से कितने ज़्यादा विकल्प होते हैं आपके पास कि ये नहीं तो वो, ये करना है, इतने का पुट खरीदना है, वहाँ दूर जाके खरीदना है, ये सब आप यहाँ पर कर सकते हैं, जो कि Futures में आपके पास ऐसा कोई विकल्प नहीं रहता है।
यहाँ पर नेक्स्ट क्या है कि भाई 2500 का मैं कॉल भी तो बेच सकता हूँ, ज़रूरी नहीं है कि मुझे पुट ही खरीदना है, मैं यहाँ पर कॉल भी बेचने के बारे में सोच सकता हूँ। तो यहाँ पर जब भी आप कोई कॉल बेचते हैं या पुट बेचते हैं, कोई भी ऑप्शन जब आप बेचते हैं, टेक्निकली आपका लिमिटेड लॉस नहीं होता, अनलिमिटेड लॉस होता है, क्योंकि वो प्रीमियम ज़्यादा से ज़्यादा ज़ीरो जा सकता है, लेकिन बढ़ने में उसकी कोई लिमिट नहीं है, वो कहाँ तक भी जा सकता है। टेक्निकली तो यहाँ पर अनलिमिटेड ही होता है, लेकिन यहाँ पर अगर हम स्टॉप लॉस के बारे में बात करें, जैसा कि हमने पहले ही कहा कि अगर शेयर 2500 तक आ जाता है तो मैं यहाँ पर एग्जिट कर जाऊँगा। तो अगर शेयर 2500 आता है तो हम ये कॉल से भी एग्जिट कर सकते हैं। तो अज्यूम करते हैं कि 2500 जब स्टॉक आएगा तो अपना जो प्रीमियम है वो डबल हो जाएगा। हमने देखा कुछ 26-27 रुपये का इसका प्रीमियम चल रहा था, 2400 का स्टॉक अभी चल रहा है। अगर ये 2500 चला जाता है, हम ये मान लेते हैं कि ये डबल हो जाएगा, 50 रुपये के आसपास हो जाएगा। तो मेरा जो लॉस होगा छः हज़ार चार छः सौ पच्चीस के आसपास रहेगा, छः सात हज़ार का लॉस रहेगा। यहाँ पर अगर मैं और भी कम रिस्क लेना चाहता हूँ तो दूर का कॉल बेच सकता हूँ। मान लीजिए मैंने 2700 का कॉल बेच दिया और भी ऊपर जाके कॉल बेचा। यहाँ पर उल्टा है, जब भी हमने पुट खरीदा था जितना ज़्यादा दूर जाएंगे उतना ज़्यादा प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट गिरता जाएगा, लेकिन जितना ज़्यादा हम दूर ऑप्शन बेचेंगे प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट उतना ही बढ़ता जाएगा। मैं सिर्फ कॉल की बात नहीं कर रहा हूँ, कोई भी ऑप्शन बेचिए, पुट भी अगर आप दूर का बेचेंगे, कॉल भी अगर आप दूर का बेचेंगे तो आपको जो प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट है वो आपको ज़्यादा मिलेगा, लेकिन ऑफकोर्स प्रॉफिट कम हो जाएगा क्योंकि प्रीमियम वहाँ पर कम मिलते हैं। जितना नज़दीक का ऑप्शन बेचेंगे प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट उतना कम रहेगा, उधर प्रॉफिट उतना ही ज़्यादा रहेगा, और जितना दूर का बेचेंगे प्रॉफिट अमाउंट कम हो जाएगा, लेकिन कमाने के चांसेस जो प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट है वो आपको ज़्यादा मिल जाता है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आता है। Thank you, stay happy, happy investing.